Binary number system में ऐसे जैसे कि नाम सजेस्ट कर रहा है बाई मीन्स टू तो इसकी जो बेस होगी वो टू होगी और इसके अंदर जो सिंबल्स हम यूज़ करेंगे ज़ीरो एंड वन यूज़ करेंगे। और जो बाइनरी नंबर फॉर्म होगा वो इसी सिंबल्स के थ्रू होगा। वो हम एक एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे नंबर हो गया one zero one zero point one one. तो इसके अंदर जो बाइनरी नंबर होता है, उसके अंदर जो हर एक डिजिट होता है, जैसे वन हो गया या ज़ीरो हो गया या ये वाला वन हो गया, ये सब बिट्स कहे जाते हैं। और जो ये बीच में मिडल में डेसिमल पॉइंट जैसे होता है डेसिमल नंबर में, ऐसे ही बाइनरी पॉइंट होता है बाइनरी नंबर में। तो ये दो पार्ट्स हो गए इसके, जैसे कि डेसिमल नंबर में होते हैं integer part and this becomes fraction part. जो बाइनरी पॉइंट के राइट में है वो हो गया फ्रैक्शन पार्ट, जो बाइनरी पॉइंट के लेफ्ट में हो गया वो हो गया इंटीजर पार्ट। और बाइनरी नंबर फॉर्म कैसे होते हैं, हम स्टार्ट कहाँ से करते हैं काउंटिंग बाइनरी नंबर में? जैसे कि डेसिमल नंबर में जीरो से काउंटिंग स्टार्ट होती है, सिमिलर वैसे ही बाइनरी नंबर में भी जीरो से काउंटिंग स्टार्ट होती है। तो जीरो बिकम जीरो और यहाँ पर हो गया वन, दो ही सिंबल होते हैं इसलिए वन आ गया। अब क्योंकि हमारे सिंबल्स यहाँ एग्जॉस्टेड हो गए हैं, यहाँ पर कोई सिंबल नहीं बचा है, इसलिए हम क्या करेंगे, वन सिम वन जो है इंक्रीज कर देंगे लेफ्ट में। तो इसमें और इसके अंदर जो नेक्स्ट डिजिट लेंगे वो जीरो लेंगे, क्योंकि अब हम ये वाली जीरो एंड वन यहाँ पर हम कंटिन्यू कर सकते हैं। तो यहाँ पर हो गया वन जीरो वन, वही वन जो हमने इंक्रीज किया था वो रहेगा और जो जीरो होगा उसकी जगह हमने वन पुट कर दिया। तो इसके अंदर जो टू बिट बना वो मैक्सिमम वन वन ही बनेगा बाइनरी नंबर में। उसके बाद सारे अब फिर से बिट्स एग्जॉस्टेड हो गए हैं, सिंबल्स एग्जॉस्टेड हो गए हैं, इसलिए जो है हम वन जो है लेफ्ट में इंक्रीज करेंगे और यहाँ पर फिर से जीरो से स्टार्ट हो जाएगा। इसके जो इमीडिएट इमीडिएट राइट में जो नंबर्स हैं वो जीरो जीरो हो जाएंगे और उसके बाद वन वहीं का वहीं रहेगा जो हमने एक्स जो हमने लेफ्ट में ऐड किया था, और यहाँ पर हो जाएगा जीरो एंड वन। मीन्स ये ये जो फोर बाइनरी नंबर्स हैं वो यहाँ पर ऐड होते जाएंगे, जीरो जीरो बिट्स ऐड होते जाएंगे, zero and one, one and zero, one वहीं का वहीं है, one, one and one, one and one हमने यहाँ से ले लिया। अब फिर से हमारे बिट्स एग्जॉस्टेड हो गए हैं क्योंकि इसके अंदर जो मैक्सिमम थ्री बिट नंबर बन सकता था, बाइनरी नंबर बन सकता था, वो इतना ही बन सकता था। अब हम फिर से लेफ्ट में इंक्रीज कर देंगे वन और यहाँ से फिर वही चैन स्टार्ट हो जाएगी, zero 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 and one, means ये वाली, फिर फिर हो जाएगी one zero zero one zero one zero.
तो ये एक चैन बन जाएगी और हम बाइनरी नंबर फॉर्म करते जाएँगे। तो binary number zero decimal, binary number zero decimal number में किसको रिप्रेजेंट करता है? जीरो को। वन किसको रिप्रेजेंट करता है बाइनरी नंबर? टू को। वन जीरो, वन किसको रिप्रेजेंट करता है? वन को। वन जीरो रिप्रेजेंट करता है टू को। वन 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 रिप्रेजेंट करता है थ्री को। ऐसे ही कंटिन्यू रहेगा और one zero one, one double zero one nine को रिप्रेजेंट करता है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि ये कहाँ यूज होते हैं, कहाँ यूज होते हैं ये binary number system? तो ये होता है डिजिटल कंप्यूटर में यूज। डिजिटल कंप्यूटर में जो है mostly diode and transistors use होते हैं, उनके अंदर दो ही स्टेट्स होती हैं उनकी, ऑन एंड ऑफ। तो इसलिए जो है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम ऑन एंड ऑफ को रिप्रेजेंट करने के लिए हम यूज करते हैं binary number system, क्योंकि binary number system में भी टू स्टेट्स होती हैं, टू सिंबल्स होते हैं, जीरो एंड वन।